दोस्तों निफ्टी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है, निफ्टी की बैलेंसिंग के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है जो कल ऑपरेशनल होगी मार्केट में, जो आपको पता होनी चाहिए। और ये पूरा डेटा हम लोग देखेंगे। एनएससी रिजिक देखिएगा 94 million cumulative passive inflow seen in NTPC and two other PSU stock. तो अब क्या होने जा रहा है यहाँ पे, निफ्टी को इससे क्या बेनिफिट है, एक एक करके जानेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पह-, पहले आपको पता होना चाहिए कि टाइम टू टाइम जो देखिएगा निफ्टी होता है, निफ्टी नेक्स्ट 50 होता है, निफ्टी 100 होता है, जो भी देखिएगा इंडेक्सेस होते हैं उनमें रीबैलेंसिंग की जाती है, एडजस्टमेंट किए जाते हैं। तो ऐसे में देखिएगा जब एडजस्टमेंट होने वाले होते हैं तो आपको पता है कि होने के बाद उनका एग्जीक्यूशन देखने को मिलता है, या तो निफ्टी में फंड्स आते हैं, इनफ्लो आते हैं, या तो जाते हैं। तो ऐसा देखिएगा माना जा रहा है कि निफ्टी में आपको जल्दी 1 से 2 दिनों में फिर से देखिएगा इनफ्लो देखने को मिल सकता है, क्योंकि इनफ्लो आने वाला है दो पीएसयू स्टॉक में। अब ऐसा क्या है, एक एक करके जानते हैं। तो एनटीपीसी जो वेट है निफ्टी सीपीएसई में, जो N P, N T P C का जो वेट है निफ्टी सीपीएसई में, वो माना जा रहा है देखिएगा वो बढ़ सकता है। और इसमें जो पूरा वेट है is expected to go up 20%, यानी जो करंट वेट है वो 17.9 है और 20% तक जा सकता है। As far NHPC, NLC, the new weight post readjustment will likely be देखिएगा 4.6, देखिएगा 4.2 से 4.6 और 0.9 से 1.2। तो आपको पता है जब भी किसी भी पर्टिकुलर इंडेक्स में स्टॉक्स के अगर किसी भी तरीके से वेट्स अप होते हैं तो उस पर्टिकुलर इंडेक्स में पैसा आता है और वो पैसा मार्केट में दिखता है, क्योंकि आपको पता है कि ये जो पर्टिकुलर चेंज होने वाला है वो होने वाला है Nifty CPSE following a semi annual देखिएगा रीबैलेंसिंग रीएडजस्टमेंट, और वो आपको देखने को मिलेगा कल मार्च 28, इसको इफेक्टिव कर दिया जाएगा और एडजस्टमेंट ट्रिगर करेंगे पैसिव देखिएगा क्यूमुलेटिव इनफ्लो 94 मिलियन डॉलर का, जो कि एस्टिमेट है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने लिस्ट आ चुकी है जो निफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो वेट्स हैं आप देख सकते हैं कि ओल्ड से अगर न्यू बढ़ रहा है तो इसका मतलब इनफ्लो आने की बात है। तो आप देख सकते हैं एन का इनफ्लो कम से कम देखिएगा इतना एक्सपेक्टेड है 71 मिलियन डॉलर तक एक्सपेक्टेड है, ये एस्टिमेटेड डेटा है, क्लियर डेटा नहीं है। यहाँ पे देखिएगा एनएचपीसी में भी वेट्स बढ़ने के चांसेस आपको देखने को मिल रहे हैं। एनएलसी इंडिया में भी आपको वेट्स बढ़ने के चांसेस देखने को मिल रहे हैं, बट यहाँ पे आपको कुछ देखिएगा डाउन ट्रेंड भी देखने को मिलेंगे, जैसे ओएनजीसी का वेट कम हो सकता है, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। फिर कोल इंडिया का भी वेट घट सकता है, चेकआउट कर सकते हो। बीईएल का भी वेट घट सकता है, ऑयल का भी वेट घट सकता है, और भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जिनके वेट्स कम हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखी जाती है निफ्टी के लिए ओवरऑल सिचुएशन। तो अगर आप देखेंगे तो घटने वाली संख्या कम आपको देखने को मिल रही है, जैसा कि आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो घटने वाली संख्या कम है और बढ़ने वाली संख्या यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो ऐसे में जो ओवरऑल देखिएगा पैसिव इन्वेस्टमेंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा पॉजिटिव नोट पे ही। साथ में साथ में अगर आप देखेंगे तो एचडीएफसी बैंक और अडानी पावर यहाँ पे बिगेस्ट बेनिफिशरी हो सकते हैं निफ्टी इंडाइसिस में। तो अगर यहाँ पे पॉजिटिव आउटकम आते हैं एचडीएफसी बैंक के लिए तो आप समझ सकते हो कि ये सबसे अच्छी अपडेट होगी कल मार्केट के लिए। अब देखना क्या है कि इसमें एचडीएफसी परफॉर्म कैसे करता है, जो कि एक बहुत बड़ा ट्रिगर का पॉइंट है। तो इसलिए यहाँ पे आपको देखिएगा पूरी तरीके से फोकस करना है, क्योंकि ये तो आपको पता है श्रीराम फाइनेंस जिस तरीके से सोचा गया था उसी तरीके से देखने को मिल रहा है। और आपको पता है कि जब रेट इफेक्टिव हो जाते हैं, यानी कि जब पूरी तरीके से इफेक्टिव आपको यहाँ पे जो फ्लो होते हैं, फंड्स के फ्लो होते हैं, वो इफेक्टिव हो जाते हैं, तो इनका इम्पैक्ट आपको मार्केट पे देखने को मिलता है। तो कल फोकस करिएगा और राम राम करना मत भूलिएगा।